तो भाई आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप कैसे Groww App को यूज कर कर पैसे कमा सकते हैं। अब Groww App एक शेयर मार्केट ब्रोकरेज ऐप है जिसके अंदर आप डायरेक्टली किसी भी इंडियन स्टॉक के शेयर को खरीद व बेच सकते हैं। इसके अंदर आप ट्रेडिंग भी कर सकते हैं, इसके अंदर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर भी इजीली ट्रेड कर सकते हैं। कैसे ये सारी चीजें आप इसके अंदर करोगे, मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। मैं आप लोगों को इसके अंदर शेयर को खरीद के भी बताऊंगा, शेयर को बेचकर भी बताऊंगा, कैसे म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करोगे वो भी बताऊंगा, कैसे एसआईपी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो वो भी बताऊंगा। हर चीज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप लोगों ने अपने फोन में कई सारी रील्स में जरूर देखा होगा कि कई सारे जो ट्रेडर्स हैं वो बहुत अच्छा पैसा इसके अंदर कमा रहे हैं। वो सिर्फ दो तरीके से इसके अंदर पैसा कमा रहे हैं, एक अपने एक्सपीरियंस के दम पे, दूसरा अपने लक के दम पे। सिर्फ दो तरीकों से इसके अंदर आप अपना पैसे कमा सकते हैं। अब मैं आप लोगों को इसमें बताऊंगा कि आप कैसे इसके अंदर शेयर को खरीदोगे और कैसे इसके अंदर शेयर को बेचोगे। सब चीज आप लोगों को इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। अगर फिर भी आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की जरूर कोशिश करूंगा।
Groww App पे अपना account बना लेते हो। account बनाने के बाद अगर आप लोगों को इसको यूज़ करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो भाई इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपके ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। आप लोगों को Groww App पे क्लिक करना है। जैसे ही भाई Groww App पे क्लिक करोगे तो आप लोगों को कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आप लोग सबसे ऊपर प्रोफाइल वाले सेक्शन पर क्लिक करना। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको लोग इस पर दिखाई दे जाएगा। अब रेफर वाले पे क्लिक करोगे तो आप लोग देख सकते हो इसके अंदर आप लोगों को रेफर का ऑप्शन भी मिल जाता है, लेकिन इसके अंदर रेफर पॉलिसी की अभी कोई भी अमाउंट आप लोगों को नहीं मिल रही है। मतलब अगर किसी को कुछ भी दोगे तो आपको इसमें अमाउंट कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। ऑल ऑर्डर पे जाओगे तो जो भी आप लोगों ने इस, इसके अंदर शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट मतलब शेयर ले रखे होंगे तो वो आप लोगों को दिखाई दे जाएंगे ऑल ऑर्डर में। म्यूचुअल फंड पर क्लिक करोगे तो म्यूचुअल फंड के अंदर अगर आप लोगों ने इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखी होगी तो वो आप लोगों को इसमें शो हो जाएगी। बिल रिचार्ज का मतलब है बिल रिचार्ज अगर आप लोगों ने इसके अंदर कोई भी रिचार्ज करा होगा या बिजली का बिल भरा होगा तो वो आप लोगों को इसमें शो हो जाती है। बैंक डिटेल पर क्लिक करते हैं तो बैंक डिटेल पर क्लिक करने के बाद हम लोगों ने जो भी account बनाने के समय जो भी बैंक डिटेल डाल रखी होगी तो वो हम लोगों को इसके अंदर शो हो जाती है। लेकिन अगर आप लोगों को इसके अंदर कोई और दूसरा बैंक भी ऐड करना है तो वो भी ऑप्शन आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाता है। ऐड अनदर बैंक पे क्लिक करके आप इजीली इसके अंदर अपना दूसरा बैंक account भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप लोगों को कोई भी इस ऐप को से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या आपने कोई भी ट्रांजैक्शन करी है उससे रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है तो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव आप लोगों के लिए 24/7 अवेलेबल है। आप इजीली इस पर क्लिक करके और आगे जो भी इंफॉर्मेशन जैसे ये है इस पर क्लिक करा, अब आपको पेमेंट से रिलेटेड, स्टॉक से रिलेटेड या केवाईसी से, रेफरल पॉलिसी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो ईजिली इस पर क्लिक करो। सपोज आपको केवाईसी से रिलेटेड आ रही है आपको फिर रेफर से रिलेटेड आ रही है, इस पर क्लिक करो तो आप लोगों को ये पूरी इन्फॉर्मेशन देगा कि आप लोगों को क्या प्रॉब्लम आ रही है, फिर आप लोगों को उसके अंदर क्या आ, करना है जिससे आपकी वो प्रॉब्लम डिजॉल्व हो जाए। तो इस तरीके से आप इजीली इन सारे ऑप्शंस को यूज़ कर सकते हो। अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि होम पेज पे जाने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिल जाता है। तब आप लोगों को इसमें क्या-क्या इसके अंदर इनका यूज़ होता है। निफ्टी 50 का मतलब होता है भाई टॉप 50 कंपनी जो शेयर मार्केट के अंदर होती है वो आप लोगों को निफ्टी 50 के अंदर शो हो जाती है। बैंक निफ्टी का मतलब होता है कि बैंक से रिलेटेड जो भी टॉप 50 कंपनी होंगी वो आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाती हैं। अब बात करें फिन निफ्टी मतलब फाइनेंस से रिलेटेड जो भी कंपनी होंगी वो आप लोगों को इसके अंदर देखने को मिलेंगी। सेंसेक्स का मतलब टॉप 30 कंपनी ऑफ इंडिया आप लोगों को सेंसेक्स में देखने को मिल जाती है। ऑल इंडिकेट्स पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर दिखाई देगा। ये और इंडियन इंडिकेट्स का मतलब है, मतलब इंडिया की जो भी हैं वो आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाएंगी। ग्लोबल इंडिकेट पर क्लिक करेंगे तो जो और, मतलब यूएस स्टॉक है, जो और चाइना वाइना जो भी है वो जापान, ये सारे आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, ये तो आप इस तरीके से इनको यूज़ कर सकते हैं। अब मैं एक्सप्लोर पर क्लिक करूंगा तो एक्सप्लोर पर क्लिक करने के बाद मुझे ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ, सपोज आपको कोई भी शेयर को सर्च करना है तो इस सर्च वाला ऑप्शन आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाता है। अगर सपोज आपको टाटा मोटर को सर्च करना है, आपने टाटा मोटर पर क्लिक करा, इस वक्त टाटा मोटर का जो शेयर है वो एक हज़ार रुपये का है, मतलब एक हज़ार एक रुपये का शेयर है। अब आप देख सकते हो इसके अंदर आप लोगों को ये ऑप्शन मिल जाता है कि पाँच साल पहले टाटा मोटर का जो शेयर था वो कितने रुपए का था। तो आप लोग वो भी देख सकते हो कि इसका जो पाँच साल पहले का जो शेयर था वो लगभग दो सौ ढाई सौ रुपये का था। ठीक है, और इसने मात्र पाँच साल के अंदर आप लोगों को एक हज़ार रुपये से भी ज़्यादा का शेयर रिटर्न करके दे दिया है। अगर हम इसके अंदर आप लोगों को पैटर्न भी मिल जाता है, अगर आप लोगों को इसके अंदर कैंडलस्टिक पैटर्न चाहिए तो वो भी मिल जाएगा, और अगर आप लोगों को इसके अंदर ये पाई चार्ट वाला चाहिए तो ये भी आप लोगों को मिल जाता है। अब इसके अंदर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, जैसे इस पर ऐसे ऐसे क्लिक करोगे तब आप लोगों को बाई डेट ये बता देगा कि इस तारीख को इस शेयर का क्या प्राइस था। जैसे कि 23 अगस्त 2021 को बात करें तो ये 23 अगस्त 2021 को 297 रुपये का था। इस टाइप से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों को इसके अंदर दिख जाएगी और किसी भी शेयर को सर्च करोगे तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें इसमें देखने को मिल जाती हैं। अब बात करें थोड़ा नीचे आए तो इसके अंदर एक ओवरव्यू वाला ऑप्शन मिल जाता है। ओवरव्यू के अंदर आप लोगों को ये ऑप्शन मिल जाएगा कि टुडे लो में ये कितना लो गया है, टुडे हाई में ये कितना हाई गया है, और अपने बावन वीक लो के अंदर ये सैंतालीस सौ नब्बे मतलब फोर सेवेंटी वन रुपये का था और बावन वीक हाई के अंदर एक हज़ार पैंसठ रुपये का, मतलब ये शेयर सबसे ज़्यादा बावन वीक हाई में एक हज़ार पैंसठ रुपये तक चला गया है और बावन वीक लो के अंदर चार सौ इकहत्तर रुपये का गया है। अब थोड़ा नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
इसके अंदर आप लोगों को एक्सपर्ट की रेटिंग मिलेगी। एक्सपर्ट की रेटिंग भी आप लोगों को बहुत फ़ायदा देगी शेयर को खरीदने के लिए। जैसे कि बाई वाला ऑप्शन मिल रहा है, ज़्यादातर लोग आप लोगों को यही सजेशन कर रहे हैं जो इसके एक्सपर्टीज़ हैं कि आपको शेयर को खरीदना चाहिए, और 9% कह रहे हैं कि इसको होल्ड करो, और 13% कह रहे हैं कि भाई इसे बेच दो। तो आप लोग अपने आप से अनुमान लगा सकते हो कि ज़्यादातर लोग आप लोगों को सजेस्ट यही कर रहे हैं इसे खरीद लो, तो आप लोगों को ये खरीदना ही चाहिए। Then उसके बाद फंडामेंटल पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को इसके अंदर फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हो, जैसे कि मार्केट कैप क्या है टाटा मोटर का इस वक्त, वो आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाएगा। पीई रेशियो, पीबी रेशियो, आप लोग अगर शेयर मार्केट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग मेरे को बता सकते हो, मैं आप लोगों को बता दूंगा कि पीई रेशियो, पीबी रेशियो क्या होता है। ठीक है, अब बात करें, अब बात करें इंडस्ट्री पीई की, तो वो आप लोगों को इसमें 26.2% की मिल जाती है। और डेप्ट ऑफ इक्विटी, मतलब आपकी जो डेप्ट ऑफ इक्विटी है वो इसके अंदर 2.38 की है, और R O E return of, return on equipment equity वो आपकी 28.58% की है। तो इस तरीके का ऑप्शन आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाते हैं। फेस वैल्यू आपकी 2 है, बुक वैल्यू आपकी 161 है। अब थोड़ा नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद फाइनेंशियल पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हो दिसंबर 2022 में इसकी जो रेवेन्यू थी वो कितनी थी, और आज के समय में दिसंबर 2023 में इसकी रेवेन्यू जो है वो कितनी है। प्रॉफिट पर क्लिक करेंगे तो वो भी आप देख सकते हो, वो भी एक मतलब, अ, ग्राफ जो है इसको आपको रिप्रेजेंट कर रहा है कि ऊपर की तरफ ही है। नेटवर्थ की बात करें तो 2019 से लेके 2023 के बीच में नेटवर्थ ने भी काफ़ी मतलब अप एंड डाउन फेस करे हैं। इस तरीके का ऑप्शन आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाता है। अब अगर अबाउट कंपनी पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को इसके अंदर ये पता चल जाएगा कि इसका सीईओ कौन है और इसका जो भी एमडी है वो आप लोगों को इसमें शो हो जाता है। नीचे जाएंगे थोड़ा तो उसमें आप लोगों को पता चल जाएगा शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या है, मतलब इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो, अ, शेयर होल्डिंग कर रखी है वो किन लोगों ने कर रखी है। तो जो प्रमोटर हैं, मतलब इस कंपनी के जो ऑनर हैं, उनके पास लगभग 46.36% की, अ, प्रमोटर होल्डिंग है। और एफआईआई जिसे कहते हैं हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट, वो इसके अंदर 19.20 है, और रिटेल इन्वेस्टमेंट है 18.36 36, म्यूचुअल फंड में 9.50 और डोमेस्टिक जो है वो 6.58 है। इस तरीके से आप देख सकते हो, अ, मार्च 2024 का तो ये है, दिसंबर 2023 का आप देख सकते हो, और लास्ट बैक में भी जाकर आप इजीली इसके अंदर देख सकते हो। <coughs> अब थोड़ा नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद आप लोगों को इसकी जो, अ, टॉप म्यूचुअल फंड इन्वेस्टेड है वो भी आप लोगों को देखने को मिल जाती है। अब इससे सिम-, सिमिलर जो स्टॉक है, जैसे कि ये एक ऑटोमोबाइल सेक्टर की कंपनी है टाटा मोटर, तो ऐसी इससे रिलेटेड जो कंपनियां होंगी, अशोक लेलैंड हो गई, फोर्स मोटर हो गई, तो इससे रिलेटेड जो कंपनी होंगी उनके शेयर भी आप लोगों को इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, अब न्यूज़ पर क्लिक करेंगे तो टाटा मोटर्स से रिलेटेड जो भी न्यूज़ मार्केट के अंदर चल रही है वो आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाएगी। इवेंट पर क्लिक करेंगे तो टाटा मोटर ने इस वक्त क्या क्या इवेंट शो मतलब कर रहा है वो आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाएंगे। Then future and option पर क्लिक करेंगे तो फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर आप लोगों को अगर ट्रेड करनी है तो वो आप लोगों को इसके अंदर शो हो जाती है।
इस तरीके से आप लोग टाटा मोटर के अंदर या किसी भी शेयर को एनालिसिस कर सकते हो, उसके बाद शेयर को खरीद सकते हो। अब मैं आप लोगों को इसमें यह बता देता हूँ कि इसके अंदर थोड़ा नीचे जाएंगे तो आप लोगों को फ्यूचर एंड ऑप्शन, इवेंट और आईपीओ ये वाले ऑप्शन मिल जाते हैं। तो फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर ट्रेड करनी है तो फ्यूचर एंड ऑप्शन पर क्लिक कर देना। इवेंट्स मतलब इवेंट पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हो कि ये इवेंट वाला ऑप्शन आप लोगों को इसमें ये इसमें ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं कि डिविडेंड कौन सी कंपनी देने वाली है, इस टाइप के ऑप्शन आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, अब आईपीओ पे क्लिक करेंगे तो जो भी शेयर मार्केट के अंदर नई कंपनी आने वाली होती है तो वो अपने आप को आईपीओ में लिस्ट आउट करती है, वो आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाएगी कि सब इस वक्त कौन सी कंपनी जो अपकमिंग कंपनी है वो आने वाली है। जैसे कि बॉट, ओयो, मोबीक्विक, ये सारी कंपनी आप लोगों को अपकमिंग में शो हो जाती हैं। ठीक है, ऑल स्टॉक पर क्लिक करेंगे तो ऑल स्टॉक में आप लोगों को सारे स्टॉक देखने को मिल जाएंगे। अब आप इसके अंदर फिल्टर भी लगा सकते हो कि आपको मार्केट प्राइस देखना है, बावन वीक हाई पे देखना है, बावन वीक लो पे देखना है, या फिर मार्केट कैप के हिसाब से ही देखना है। इधर फिल्टर पे क्लिक करके आप लोगों को एक बहुत अच्छा ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है कि आप लोग अपने हिसाब से सेक्टर चुन सकते हो कि आपको किस सेक्टर के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करनी है। सपोज सेक्टर पे क्लिक करा, अब मुझे एग्रीकल्चर से रिलेटेड शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट आउट करना है, फिर मैंने एग्रीकल्चर पे क्लिक करा, then apply पे क्लिक कर दिया। अब मेरे को सिर्फ एग्रीकल्चर से रिलेटेड ही शेयर जो भी होंगे वो शो हो जाएंगे। इसका ये सबसे अच्छा फ़ायदा मुझे लगा, इसके अंदर जो सेग्रीगेशन है वो आप लोगों को ईजिली देखने को मिल जाता है। ठीक है, इस टाइप से रिलेटेड ऑप्शन इसके अंदर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और होल्डिंग पर क्लिक करोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोगों ने कोई भी शेयर अगर खरीद रखा है तो उसकी क्या होल्डिंग है। जैसे सपोज इसमें मेरे को दिखा रहा है कि नाइन्टी फाइव रुपये का मैंने कोई शेयर खरीदा था, उसकी करंट जो प्राइस है वो वन ट्वेंटी सेवन है और बत्तीस रुपये का प्रॉफिट उसने दिया और thirty three point five eight percent का उसने इंटरेस्ट रेट मतलब दिया है। इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को दिखाई दे जाता है। अब नीचे म्यूचुअल फंड पर क्लिक करेंगे तो म्यूचुअल फंड से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाती है। जैसे कि हाई रिटर्न वाले अगर आप लोगों को म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना है या लार्ज कैप वाले में करना है, मिड कैप वाले में करना है, तो वो आप लोगों को ऑप्शन इसमें अंदर देखने को मिल जाता है। तो भाई जैसे अगर सपोज मेरे को इसके अंदर लार्ज कैप पे क्लिक करना है, लार्ज कैप से मतलब ये है कि जो लार्ज कैप वाले म्यूचुअल फंड होंगे वो आप लोगों को इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। सपोज निपॉन पे क्लिक करा, निपॉन पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अगर आपको म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपको सबसे पहले उसका एन ए वी देखना देखना चाहिए, then उसके बाद ही आपको आगे बढ़ना चाहिए। रेटिंग भी देख लेना, रेटिंग भी आप लोगों को शो हो जाती है कि इसकी रेटिंग क्या चल रही है। मतलब इसकी का मतलब होता है कि इस जो निपॉन है, जो इसका लार्ज कैप फंड है म्यूचुअल फंड, इसकी क्या रेटिंग चल रही है।
जैसे कि आप लोगों को इसमें दिखाई दे रहा बंधन की जो रेटिंग है वो थ्री है। ऐसी इसमें आप लोगों को हर एक का आप लोगों को रेटिंग शो हो जाती है। ठीक है, इस टाइप से आप इजीली इसके अंदर म्यूचुअल फंड के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ट्रैक फंड पर क्लिक करने के बाद अपने जो भी आपने इन्वेस्टमेंट करी है उसकी ट्रैकिंग कर सकते हो कि उसका क्या प्राइस है, क्या अप एंड डाउन है, वो आप इजीली ट्रैक फंड पे जाके कर सकते हो। अब इसके अंदर जो नया फंक्शन इसके अंदर जो जुड़ा है वो है पे का। मतलब आप इजीली किसी को भी अपनी पेमेंट भी कर सकते हो। अगर आपको यूपीआई ट्रांजैक्शन करनी है तो वो भी इजीली Groww App से कर सकते हो। अब आप लोग कैसे इसके अंदर रिचार्ज भी कर सकते हो, मैं आप लोगों को वो भी बता देता हूँ। सपोज अगर आप लोगों को किसी को पेमेंट करनी है तो वो आप इजीली इसके अंदर कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को इसके अंदर मोबाइल का रिचार्ज करना है या क्रेडिट कार्ड का बिल भरना है तो वो वाला ऑप्शन भी आप लोगों को इसके अंदर देखने को मिल जाता है। सपोज अगर आप लोगों को इसके अंदर कोई भी रिचार्ज करना है या फिर आप लोगों को आ, कुछ भी करना है तो वो आप लोगों को ऑप्शन मिल जाता है। मैं मोबाइल रिचार्ज का ऑप्शन दिखा देता हूँ। मोबाइल रिचार्ज पर क्लिक करने के लिए आप लोगों को परमिशन मांगेगा। परमिशन मांगने के बाद अगर किसी का भी रिचार्ज करना है, सपोज इसका रिचार्ज करना है, इस पर क्लिक करना। इसका रिचार्ज करने के बाद आप लोगों को ये प्राइस पूछेगा। प्राइस पूछने के बाद आप लोगों को ये सेट रिचार्ज अकाउंट पर जाएगा। अब आप लोगों को ये प्लान बताएगा कि आपको कौन सा रिचार्ज करना है। उसके बाद इजीली इसके अंदर आप रिचार्ज कर सकते हो और जो भी अकाउंट नंबर आपने इसमें अकाउंट बनाते समय दिया होगा उससे वो पैसे कट जाएंगे और आपका रिचार्ज इसके अंदर ईजिली हो जाएगा। इस तरीके से आप लोगों को अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आई हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की ज़रूर कोशिश करूँगा।
अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे वैल्यूएबल कंटेंट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।